नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education में स्वागत है। आइए दोस्तों बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर, जो आज का टॉपिक है कि परजीवी प्रोटोज़ोआ के द्वारा होने वाले रोग कौन से हैं, जीवाणु के द्वारा होने वाले रोग कौन से हैं, विषाणु वायरस के द्वारा होने वाले रोग कौन से हैं। और इसे याद करने का एक आसान सा ट्रिक है, जिस ट्रिक के माध्यम से आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। और इससे संबंधित सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो आइए देखते हैं सबसे पहले दोस्तों कि प्रोटोज़ोआ से होने वाले रोग कौन-कौन से हैं और उसे कैसे याद रखेंगे। तो प्रोटोज़ोआ से होने वाले रोग के लिए जो मेरा ट्रिक है वह ट्रिक आपका है रिया पे काला सोना। जी हाँ दोस्तों, ये याद रख लेते हैं रिया पे काला सोना, तो आप आसानी से याद रख सकते हैं कि प्रोटोज़ोआ के माध्यम से जो रोग फैलता है वह कौन-कौन सा है। तो देखिए यहाँ रिया, रिया से आप देख रहे हैं कि जिसके लास्ट में रिया लगा हुआ है, पायरिया, मलेरिया, तो ये रोग होता है प्रोटोज़ोआ के कारण। उसके बाद है रिया पे, पे से यहाँ आप देख रहे हैं पेचिस। उसके बाद है काला, काला से यहाँ पर हो रहा है आपका काला जर। रिया पे काला, पायरिया, मलेरिया, पेचिस, काला जर, ये सब जो है प्रोटोज़ोआ से होने वाले रोग हैं। उसके बाद सोना, और सोना से हो रहा है सोने की बीमारी। तो आपने देखा दोस्तों कि प्रोटोज़ोआ से कौन-कौन सी बीमारी होती है, तो मलेरिया, पायरिया, पेचिस, कालाजर, सोने की बीमारी, ये सब जो है वह प्रोटोज़ोआ से होता है। अब आइए देखते हैं फफूंद, फंगस के द्वारा कौन-कौन से रोग होते हैं और उसके ट्रिक्स क्या है। तो दोस्तों इसके लिए ट्रिक्स है खुद खाए गंदा। ऐसा एक याद कर लेते हैं एक ही वर्ड कि खुद खाए गंदा, और याद कर लेते हैं कि ये फंगस से होने वाली डिजीज है, तो आप आसानी से याद रख सकते हैं। जैसे यहाँ आप देख ले कि अलग-अलग वर्ड है, खू से हो गया आपका खुजली, खुजली जो है वह फंगल डिजीज है। उसके बाद the, the से हो गया दमा, खा, खा से हो गया खाज, ए, ए से हो गया एथलीट फुट, ये भी फंगल डिजीज है। गंग से हो गया गंजापन, और दा से हो गया दाद। तो आप देख लिए कि खुद खाए गंदा एक ट्रिक के माध्यम से आप खुजली, दमा, खाज, एथलीट फुट, गंजापन और दाद जो फंगल डिजीज है से होने वाले बीमारी को आप एक ट्रिक से याद रख सकते हैं। फंगल डिजीज से खुद खाए गंदा और आपका प्रोटोज़ोआ से होने वाले है रिया पे काला सोना, और इसके माध्यम से आप आसानी से याद रख सकते हैं। तो दोस्तों आज का यह ट्रिक आपको कैसा लगा, यदि अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा, साथ ही बताइएगा। और इसके बाद का जो और भी है, बहुत सारे वायरस से होने वाले हैं, बैक्टीरिया से होने वाले हैं, उसका अगला एपिसोड में हम बताने जा रहे हैं। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।